गुड मॉनिंग सुडेंट्स, टेक आट यूर नैतिक शिक्चा बुक, पेज 25, पार्ट 25, पार्ट का नाम है सच बोल, आप मैं पढ़ेगी और आप ध्यान से सुनेगी, देखो इस चित्र को देखो, इस चित्र में बच्चा कैसे बैठा हुआ है, और लिखा हुआ है जुक क जुक कर मत बैठ, क्या हमें ऐसे बैठ कर पढ़ना चाहिए, नहीं, ये गलत पोस्चर है, हम गलत उसमें बैठे हुए है, हमें ऐसे बैठ कर नहीं पढ़ना चाहिए, हमारी कमर सीधी होनी चाहिए, और हमारी बुक हमारी लेवल पे होनी चाहिए, ये मेज थोड़ा उपर ह होना चाहिए तो हमें जुक कर नहीं बैठना इससे हमारी यह वली जो रीड की हड़ी होती है उसमें प्रॉब्लम हो जाती है तो आपको जुक कर बैठकर नहीं पढ़ना है अब यह देखो नाक से सांस ले हम सांस लेते हैं तो हमें नाक से सांस लेना चाहिए हमेशा आप नोट करो आप नाक से सांस लेते हो नाक से ही सांस लेना चाहिए हमें ठीक है उसके बाद देखो मुं से सांस मत ले हमें मुं से सांस नहीं लेना चाहिए नाक से ही लेना चाहिए सांस मुं से सांस लेना गलत बात होती है ठीक है तो हमें मुं सीधा बैठा हुआ है सीधा बैठा हुआ है सीधा बैठ सच बोल हमें सच बोलना चाहिए जूट नहीं बोलना ठीक है मीठा बोल मीठे बोल बोलने चाहिए कोयल जैसे कोयल की आवाज अच्छी लगती है और कोवे के आवाज अच्छी लगती है नहीं कोयल की अच्छी लगती क्योंकि वो मीठा बोलती है हमें कोयल जैसे मीठे बोल बोलने चाहिए भला बोल और सबका भला अच्छा बोलना चाहिए हमें भला बोल बोल अच्छे बोल बोलने चाहिए हमें किसी के बारे में जैसे हमें हमेशा कहना चाहिए हे बगवान जी सबका भला करना तो उसमें हमार भला अपने आप हो जाता है, हमें कभी किसी के बारे में गलत बोल, नहीं बोलने चाहिए, जूट मत बोल, जूट नहीं बोलना ना, जूट बोलना गलत बात होती है, भगवान जी पाप भी लगाते हैं, तो हमें जूट नहीं बोलना चाहिए, करवा मत बोल, हमें कोई भी ऐस बोल नहीं बोलना की हैं जिससे किसी दूसरे को दुख़ पहंचें बुरा बोल मत बोल बुडे बोल नहीं बोल warfare बिल्कुल भी नहीं हैं घ्ली की साथ है Kin promotes की अब अवकाश हो गया अब च्छुटी हो गयी देखो बैल हो गयि थीक एब अवकाश हो गया तो आपने इस पार्ट में चिखा कि हमें जुक कर नहीं पढ़ना, सीधे बैठ कर पढ़ना है, नाक से सांस लेना है, और सच बोलना है, मीठे बोल बोलने है, उस भले अच्छे बोल बोलने है, जो दूसरे के मन को अच्छे लगे. कोई भी ऐसा बोल नहीं बोलना कड़वार या बुरा बोल नहीं बोलना जो किसी दूसरे के मन को दुख पहुंचाए हमें किसी को दुख नहीं देना हमें बिल्कुल भी यह दिकार नहीं हम किसी के दिल को दुखाए हमें ऐसे बोल बोलने हैं जो किसी के दिल को अच्छे लगे, वो खुश हो जाए, ठीक है, और उसके बाद अब अवकाश हो गया, छुट्टी हो गई, तो आप सब यह सीखेंगे, और इस पार्ट को अच्छे से पढ़ेंगे, और इसमें जो लिखी हुए अच्छे ची बाते, उनको फोलो भी करेंगे, दाने बाद